नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं India 24x7 live TV. अयोध्या में श्री राम मंदिर का भव्य निर्माण चल रहा है। इसी बीच आज सुबह एक धमकी भरे कॉल से पुलिस महकमे की नींद उड़ा दी। कॉल करने वाले ने कहा कि जल्द ही राम मंदिर को बम से उड़ा दिया जाएगा। ये सुनते ही पुलिस प्रशासन के हाथ पैर फूल गए। आनन फानन जांच कराई गई तो पता चला कि धमकी देने वाला एक नाबालिग छात्र है। फिलहाल पुलिस ने उसे हिरासत में लेकर पूछताछ की। बताया जा रहा है कि पुलिस की जांच में मालूम हुआ है कि धमकी देने वाला 14 वर्षीय लड़का बरेली का रहने वाला है। वो 8वीं का छात्र है। उसने पुलिस के 112 कंट्रोल रूम में फोन कर अयोध्या के राम मंदिर को बम से उड़ाने की धमकी दी थी। पूछताछ में छात्र ने बताया कि उसने यूट्यूब पर देखा था कि राम मंदिर का निर्माण कार्य हो रहा है, इसलिए उसने शरारती मन से कंट्रोल रूम पर फोन किया था। वहीं धमकी वाली कॉल मिलने के बाद फौरन पुलिस जांच पड़ताल में जुट गई, जिससे पता चला कि रायबरेली में एक नाबालिग छात्र ने फोन करके यह धमकी दी है। फिलहाल छात्र को पुलिस ने हिरासत में लिया जा चुका है और उससे पूछताछ की जा रही है। बताया जा रहा है कि जैसे ही पुलिस कंट्रोल रूम पर धमकी भरे कॉल आई, तुरंत ही खुफिया विभाग की टीम और साइबर सेल की टीम जांच में जुट गई। लखनऊ से लेकर अयोध्या तक तार तार जोड़े गए। तब पता चला कि जिस नंबर से धमकी आई थी वह नंबर बरेली के थाना फतेहगंज पश्चिमी के व्यक्ति के नाम से रजिस्टर्ड है। 19 सितंबर की रात पुलिस टीम फतेहगंज पश्चिमी स्थित गिरीश के घर पर जा पहुंची तो पता लगा कि उसका फोन बेटे के पास है और बेटे ने खेलते ही खेलते पुलिस कंट्रोल रूम पर धमकी दी थी। वहीं अब मंदिर निर्माण को लेकर होने वाली मूर्तियों को बनाने का काम आखिरी दौर में चल रहा है। राम मंदिर के भूतल के साथ प्रथम तल का निर्माण कार्य तेजी से चल रहा है। इसके साथ ही मंदिर के परकोटे के निर्माण पर भी प्रगति पर है। मंदिर ट्रस्ट ने इसके निर्माण का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जारी किया है। ट्रस्ट सूत्रों के मुताबिक परकोटे का निर्माण भी 50% के करीब पूरा हो गया है। यह मंदिर के चारों तरफ बन रहा है, जिसकी चौड़ाई करीब 14 फुट और लंबाई 800 मीटर है। परकोटा में ही मंदिर का परिक्रमा मार्ग बन रहा है। परकोटा मंदिर में 25 मीटर की दूरी पर है। ट्रस्ट के सदस्य डॉक्टर अनिल मिश्रा के मुताबिक मंदिर का बाहरी क्षेत्र भी श्रद्धालुओं को भव्य दिखे, इसे ध्यान में रखकर परकोटे का निर्माण भी पूरी खूबसूरती के साथ किया जा रहा है। इसका निर्माण वसी पहाड़पुर के बलुआ पिंक पत्थरों से किया जा रहा है। इसकी दीवारों पर रामायण के करीब 125 प्रसंगों के पैनल भी लगेंगे, जिनकी सूची मूर्तिकारों को सौंपी जा चुकी है। बताया गया है कि मंदिर के भूतल में 166 खंभों पर मूर्तियों को तराशने का काम तेजी से चल रहा है। इसके लिए कारीगरों की संख्या भी बढ़ाई गई है। वहीं मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम तक 70 खंभों पर भी मूर्तियों को उकेरने के लिए चुना गया है। वैसे पूरे मंदिर के खंभों में 6000 मूर्तियां बननी है। ये 70 खंभे के परिक्रमा मार्ग से सटे हुए हैं। इसके साथ ही ग्राउंड फ्लोर की फर्श और फिनिशिंग का काम हो रहा है। दिसंबर 2023 तक रामलला की गर्भगृह में प्राण प्रतिष्ठा के लिए मंदिर का निर्माण कार्य पूरा कर लिया जाएगा। मंदिर निर्माण में लगी L&T company के इंजीनियरिंग टीम का कहना है कि निर्माण कार्य तय टाइम स्केल के मुताबिक चल रहा है। तय समय सीमा का ही मंदिर का निर्माण कार्य पूरा हो जाएगा। वहीं गणेश चतुर्थी के अवसर पर निर्माणाधीन मंदिर के स्तंभ पर उकरी गई भगवान गणेश की प्रतिमा का पूजन आराधना किया गया। इसके साथ ही राम मंदिर में लगने वाले द्वारों को स्वर्ण मंदिर करने की प्रक्रिया प्रारंभ की गई। गर्भगृह में लगने वाले सबसे बड़े द्वार सहित 10 द्वारों की फिटिंग का परीक्षण भी पूरा हो चुका है। स्वर्ण पात्र जड़ने वाले कारीगरों ने द्वारों की फिटिंग को परखा है। अब तक जो द्वार निर्मित किए जा चुके हैं उन पर स्वर्ण पात्र जड़ने के लिए सांचा बनाना प्रारंभ हो गया। सांचा बनाने से पहले द्वारों को नक्काशी की गई, इन पर हाथी, कमल आदि द्वारा निर्मित किए गए। इसी के साथ ही सोना लगाने के लिए सांचा बनाया जा रहा है। यह कार्य दिल्ली के 4 कारीगर कर रहे हैं। द्वारों को स्वर्ण मंडित करने का कार्य नवंबर में पूरा हो जाएगा। इसी के साथ ही अंतिम रूप से निर्धारित स्थान पर लगा दिया जाएगा। यहाँ के सभी द्वार महाराष्ट्र के जंगलों से लाई गई सौगान की लकड़ी से निर्मित हो रहे हैं। इन्हें हैदराबाद के कारीगर रामसेवकपुरम में बना रहे हैं। 410 द्वारों की फिटिंग का परीक्षण हो चुका है। पूरा द्वारों का स्वर्ण मंडित करने का कार्य नवंबर में पूरा हो जाएगा। पूरा तांबे की परत पर चढ़ाया जाएगा। सोना द्वार पर भी बने सांचे से पहले तांबे की परत फिट की जाएगी। इसके बाद इस पर सोने की परत चढ़ी जाएगी। वहीं मंदिर के सभी द्वार स्वर्ण मंडित होंगे। कार्यदायी संस्था के एक अधिकारी ने बताया कि राम मंदिर से पहले कुल 42 द्वार लगाने थे, अब इनमें 4 और द्वार लगाए जाएंगे। वहीं भूतल के द्वारों की संख्या सर्वाधिक 18 होगी। भूतल पर 2 सीढ़ियां बन रही हैं। पर में 2 द्वार लगाए जाएंगे। जो द्वार निर्मित हो चुके हैं उन्हें मंदिर में लगाने का परीक्षण कई चरणों में पूरा किया जाएगा। अंतिम चरण में स्वर्ण जड़ित वाले कारीगर भी मौजूद हैं। सोना लगाने के लिए द्वारों को किस और कितनी जगह होनी चाहिए, इसका भी आकलन बार बार किया जा रहा है। आपको बता दें कि राम मंदिर निर्माण को लेकर जोधपुर शहर ने समर्पण राशि देने के लिए देश भर में अग्रणी रह चुका रिकॉर्ड बना चुका था। वहीं इस मंदिर में होने वाली पहली आरती और महायज्ञ के लिए गायों को शुद्ध देसी घी जोधपुर से जाने वाला है। देसी गाय के घी से मंदिर में प्रथम अखंड दीपक प्रज्वलित किया जाएगा। इसके अलावा मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव के दौरान होने वाले यज्ञ में भी यही घी और जोधपुर से होने जाने वाली हवन सामग्री से आहुतियां दी जाएंगी। बताया जा रहा है कि जोधपुर के युवा संत ओम संदीपनी महाराज ने इस पुण्य काम का बीड़ा उठाया है। घी को अयोध्या पहुंचाने की तैयारियां जोरों शोरों से की जा रही है। इसे पौराणिक तरीके से 108 रथों में रखकर अयोध्या ले जाया जाएगा। इन रथों में 216 बैल जाएंगे, जिसमें घी के साथ हवन में आहुति देने के लिए संविदा और हवन सामग्री भी इन रथों के जरिए अयोध्या जाएगी। बताया जा रहा है कि कुल 6 कुंटल घी और हवन सामग्री लेकर महाराज अयोध्या पहुंचेंगे। महाराज व गौशाला संचालक ओम संदीपनी महाराज ने बताया कि साल 2014 में उनके मन में यह विचार आया था कि कभी न कभी सुप्रीम कोर्ट राम भक्तों के पक्ष में फैसला सुनाएगा। बस उसी दिन से उन्होंने यह संकल्प लिया था कि प्रथम महाआरती और महायज्ञ के लिए वह घी एकत्रित करेंगे। उसी दिन से वो इस कार्य में जुट गए। इसके साथ ही बीमार व दुर्घटना में घायल गायों की सेवा के उद्देश्य से शुरू की गई गौशाला की शुरुआत 2014 में 60 गायों से की थी। शुरुआती दौर में इन गाय 60 गायों में से मात्र 5 से गायों का दिया जाता था, लेकिन समय के साथ गाय बढ़ती गई और अब इस गौशाला में करीब 660 गायें हैं। गौ सेवक महाराज की माने तो घी में मिलावट ना हो व जल्द खराब ना हो, लेकिन गायों को शुद्ध सेवन घास व हरी घास का सेवन जड़ी बूटियों के साथ खिलाया जाता है ताकि लंबे समय तक घी खराब नहीं हो। इसके साथ ही गायों के सामने प्रतिदिन हवन किया जाता है। दिन भर गौशाला में ऑडियो के माध्यम से श्रीमद् भागवत गीता गायों को सुनाई जाती है ताकि उत्पादन होने वाले घी व मक्खन में उचित सकारात्मक प्रभाव पड़े। महाराज का कहना है कि उन्होंने जो देसी घी तैयार किया है उसे भारत के ऋषि मुनियों की प्राचीन परंपरा के साथ किया गया है, जिसकी वजह से ये जल्दी खराब नहीं होता। इसके साथ ही गायों की डाइट में भी बदलाव किया गया है। पिछले साल से गायों को हरा चारा, सूखा चारा, पानी ही दिया जाता है, फालतू कुछ नहीं दिया जाता। उन्हें बाहर का कुछ भी नहीं खिलाया जाता है। गायों को रोजाना श्रीमद् भागवत कथा सुनाई जाती है। इसके लिए गौशाला में 24 घंटे भागवत गीता चलती रहती थी, जो आज भी जारी है। वहीं महाराज का मानना है कि श्रीमद् भागवत सुनने से जो भगवान की कृपा गौ माता के ऊपर बरसती है, उनका मन पवित्र हो जाता है। वो भगवान का चिंतन करते हुए चारा खाएं और दूध दें, जिससे अमृत तुल्य घी तैयार हो जाता है। 2014 में 60 गायों के साथ गौशाला की शुरुआत की थी। उस समय अधिकतर वो गायें थे जो सड़क हादसे का शिकार हो चुकी थी, जो दूध नहीं देती थी। उन गायों की यहाँ सेवा की जाती थी। उनसे 3-4 गाय ऐसी थी जो उन्हें दूध, दही, माखन, घी देती थी। धीरे धीरे गौशाला में गायों की संख्या बढ़ने लगी। वर्तमान में लगभग 350 गायें यहाँ पर हैं, जिनके यहाँ पर परिवार की भांति सेवा की जाती है। इन गायों का घी गौशाला में पाठ पूजा के अलावा भगवान श्री राम मंदिर में होने वाले महायज्ञ और अखंड दीपक के लिए संग्रह किया जाता है।
गौशाला में गायों को नित्य श्रीमद् भागवत गीता सुनाई जाती है, जिससे उनके मन पर गहरा प्रभाव पड़ता है, जिससे उनका प्रभाव गाय के दूध, दही, मक्खन और घी पर पड़ता है। इसके अतिरिक्त हरिद्वार से विशेष जड़ी बूटी लाई गई है, जिसे मिलाकर इन्हें घी को प्रतिवर्ष पुनः गर्म किया जाता है। इसके कारण यह घी खराब नहीं होता है। इस घी को अयोध्या ले जाने के लिए 108 रथों में 216 बैल जोते जाएंगे। इसके लिए बैलगाड़ियों में रथ तैयार किया जा रहा है। सारी तैयारियां जोरों शोरों से है। बताया जा रहा है कि 27 नवंबर से यह रथ यात्रा शुरू होगी, जो करीब 10,000 गांवों से होकर निकलेगी। प्रत्येक गांव में यात्रा जाने से पहले सूचित किया जाएगा कि प्रयास रहेगा कि प्रत्येक घर से एक मुट्ठी हवन सामग्री एकत्रित की जाए। इससे रथ यात्रा में 10 करोड़ रुपए खर्च होंगे। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। राम मंदिर से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए।